Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आपकी तैयारी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो देखिए आज है Gk Test 51 और इसमें भी आपको मिलेंगे सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण एमसीक्यूज। देखिए जो ये टेस्ट सीरीज है काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके UK triple S C group C exams के लिए। साथ ही मैं बात करूँ लोअर पीएससी और अन्य परीक्षाओं के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। उत्तराखंड पुलिस की जो लोग बाढ़ जो रहे हैं या आने वाली भर्ती उसके लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण टेस्ट सीरीज है। इसके साथ साथ जो हमारे अन्य टेस्ट सीरीज आते हैं, यूके Gk Test सीरीज हो, सामान्य हिंदी टेस्ट सीरीज, कंप्यूटर की और ये वाली जीके वाली, इनको आपने ज़रूर फॉलो करना है, ठीक है। और काफ़ी लोगों का मैसेज आता है हमारे लेक्चरर का स्क्रीनिंग एग्जाम है, तो उन लोगों के लिए भी लास्ट टाइम मैं बोलूँगा चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, यूके Gk Test सीरीज, ये जीके की टेस्ट सीरीज और हिंदी की टेस्ट सीरीज आप लोग भी फॉलो कीजिए, क्योंकि स्क्रीनिंग में आपका सिलेबस में ये सब चीज़ें रखी गई हैं, ठीक है। तो बाकी देखिए जितने भी टेस्ट सीरीज हैं उनको फॉलो करना है, वरीयस टॉपिक जो आ रहे चैनल पे उनको भी फॉलो कीजिए। परीक्षा वाली टाइपिंग मैं करवा रहा हूँ, फिर से बता रहा हूँ मैं आपको, और परीक्षा वाली टाइपिंग हमारा काम चल रहा है। जल्दी परीक्षा वाले आपका जो एग्ज़ाम होंगे ना आगामी, उनसे पहले पूरा ही एक सेशन, मैराथन सेशन में कंप्लीट करवा दूंगा, ये प्रॉमिस है मेरा, बहुत बेनिफिशियल रहेगा वो, ठीक है। तो चलिए देखेंगे आज जीके के महत्वपूर्ण 51, जो भाग 51 है, महत्वपूर्ण 20 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। अगर आप 15 प्लस स्कोर करते हैं तो आपकी काफ़ी अच्छी पकड़ है जीके पे। पहला क्वेश्चन है देखिए, भारत में खाद्यान्न को सुरक्षित रखने की जिम्मेदारी किसकी होती है? तो भारत में जितना भी खाद्यान्न होता है उसको सुरक्षित रखने की जिम्मेदारी है भारतीय खाद्य निगम की, ठीक है। ऑप्शन ए इसमें बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है, भारतीय खाद्य निगम। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्रता के पश्चात भारत में प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा किस वर्ष की गई थी? तो जैसे देश आज़ाद हुआ हमारा 1947 में, तो भारत में सबसे पहली जो औद्योगिक नीति थी वो घोषित की गई थी 1948 में, 1948, इसमें बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। और उसमें भारत के तत्कालीन जो केंद्रीय औद्योगिक मंत्री थे वो श्यामा प्रसाद मुखर्जी थे, उन्हीं के द्वारा ये औद्योगिक नीति की घोषणा हुई थी। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। इनमें से किस क्रांति का संबंध पेट्रोलियम उत्पादन से है? तो पेट्रोलियम उत्पादन से संबंधित क्रांति जो हमारी होती है वो होती है काली क्रांति, ठीक है। ऑप्शन ए इसमें बिल्कुल सही आंसर है, काली क्रांति। बात करें लाल क्रांति की, तो लाल क्रांति का संबंध है मांस उत्पादन से, ठीक है, मांस का उत्पादन। रजत क्रांति जो सिल्वर क्रांति हम बोलते हैं, सिल्वर क्रांति का संबंध है अंडा उत्पादन से या मुर्गी पालन से। बादामी क्रांति जो रिलेट करती है वो हमारा मसाला उत्पादन से है, ठीक है। और काली क्रांति पेट्रोलियम उत्पादन से। बहुत से पूछ ले जाते हैं, इनको भी आपने याद रखना है। स्टैटिक जीके का एक महत्वपूर्ण पोर्शन है ये, यहाँ से क्वेश्चन आ जाता है कभी कभी। तो जितने भी पीत क्रांति पूछ लेता है, पीली क्रांति, ठीक है, श्वेत क्रांति किससे संबंधित है, तो ये सभी बातें आपको याद रखनी है। अगला है देखिए, <coughs> हरित क्रांति की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी? तो कौन सी पंचवर्षीय योजना के दौरान हरित क्रांति शुरू हुई थी?
तो देखिए हरित क्रांति की जो शुरुआत हुई थी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तृतीय जो पंचवर्षीय योजना थी ना, तृतीय पंचवर्षीय योजना के बाद ही हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी, ठीक है। तो 66, 67 और 68 यहाँ पे हम वर्ष रखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा हरित क्रांति भारत में शुरू की गई थी। और भारत में जो हरित क्रांति है ना, इसको लाने का मतलब या इसको, इसके जनक कौन है, कभी क्वेश्चन बनता है तो हमारा आंसर हो जाएगा स्वामीनाथन जी, ठीक है। एम एस स्वामीनाथन जो हैं वो हरित क्रांति के जनक हैं, याद रखिएगा। कई बार क्वेश्चन बनता है भारत के, ठीक है। अगर विश्व के संदर्भ में क्वेश्चन पूछा जाता है कि विश्व के संदर्भ में हरित क्रांति के जनक कौन थे, तो नॉर्मन बोरलॉग हो जाएगा आंसर। नॉर्मन बोरलॉग पुरस्कार भी दिए जाते हैं ना इसलिए, ठीक है। विश्व में हरित क्रांति के जनक नॉर्मन ई बोरलॉग, भारत में हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन, ठीक है। महत्वपूर्ण है क्वेश्चन, यहाँ ये हमेशा रिपीटेड क्वेश्चन हर दूसरे तीसरे एग्जाम में याद होना चाहिए आपको। भारत में बोकारो स्टील प्लांट को किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत स्थापित किया गया था? तो बोकारो स्टील प्लांट देखिए ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो देखिए बोकारो स्टील प्लांट जो है वर्तमान में बिहार राज्य, वर्तमान में झारखंड राज्य में है, ठीक है, झारखंड में है। और कई बार क्वेश्चन यहाँ से निकल के आते हैं कि बोकारो जो स्टील प्लांट है किस देश के सहयोग से लगाया गया, और जो हमारा भिलाई वाला इस्पात संयंत्र है किस देश के सहयोग से लगाया गया, ठीक है, राउरकेला वाला, दुर्गापुर वाला, क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से हमेशा। तो भारत में जो बोकारो स्टील प्लांट है ये झारखंड में, पहली बात तो क्लियर हो गई। और ये किस देश के सहयोग से लगा था? सोवियत संघ यानी कि वर्तमान रशिया के सहयोग से। और कौन सी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत? तो ये तीसरी पंचवर्षीय योजना यानी कि ऑप्शन ए, ठीक है, तीसरी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत 1964 में स्थापित हुआ था बोकारो स्टील प्लांट। कब हुआ था? 1964 में। अगला देखिए भिलाई, राउरकेला व दुर्गापुर इस्पात कारखानों की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत की गई? तो देखिए फिर से क्वेश्चन बन गया। तो जो भिलाई है, भिलाई इस्पात संयंत्र, राउरकेला इस्पात संयंत्र, ठीक है, और जो हमारा दुर्गापुर इस्पात कारखाना है, इनकी इनको स्थापित किया गया था हमारे दूसरी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत, यानी कि ऑप्शन ए इसमें भी सही है, ठीक है, दूसरी पंचवर्षीय योजना। भिलाई इस्पात संयंत्र जो है <coughs> ये सोवियत संघ के स्थान सहयोग से लगाया गया था, ठीक है। और वहीं हम बात करें राउरकेला जो स्टील लिमिटेड है, इसकी स्थापना जर्म, जर्मनी के सहयोग से हुई थी। और बात करें दुर्गापुर स्टील लिमिटेड, तो ये पश्चिम बंगाल में है और ये ब्रिटेन के सहयोग से लगाया गया था, ठीक है। इनको आप याद कर लीजिएगा अच्छे से। भिलाई और जो हमने ऊपर पढ़ा बोकारो, भिलाई और बोकारो इस्पात संयंत्र ये सोवियत संघ यानी कि पूर्व में सोवियत संघ था ना रशिया का नाम, रशिया के सहयोग से लगे। जबकि हम बात करें राउरकेला स्टील प्लांट की, तो ये हमारा जर्मनी के सहयोग से लगाया गया। और दुर्गापुर स्टील प्लांट जो हमारा पश्चिम बंगाल में है, ये ब्रिटेन के सहयोग से लगाया गया, ठीक है, याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। कांचीपुरम तमिलनाडु में निम्न में से किस राजवंश की राजधानी थी? तो कांचीपुरम में हमारी राजधानी थी पल्लव वंश की, ठीक है, ऑप्शन सी इसमें सही आंसर है, पल्लव वंश। पल्लव वंश का संस्थापक कौन था? सिंह विष्णु, ठीक है, ध्यान रखिएगा कौन था? सिंह विष्णु। क्वेश्चन बनता है कभी भी पल्लव वंश का संस्थापक कौन था, तो हमारा सिम्हा विष्णु था ये।
एलोरा महाराष्ट्र के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किन शासकों ने करवाया था? तो कैलाश मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? क्वेश्चन आपके सामने, ऑप्शन ये है पल्लव, राष्ट्रकूट, गुप्त या चोल। तो एलोरा के जो कैलाश मंदिर थे इनका निर्माण राष्ट्रकूट वंश के शासकों ने बनाया था, यानी कि ऑप्शन बी इसमें सही आंसर है, राष्ट्रकूट वंश के शासकों ने बनाया था। ठीक है, ध्यान रखेंगे। और राष्ट्रकूट जो राजवंश था इसका संस्थापक कौन था? तो आंसर हो जाएगा दंती दुर्ग। कौन था? दंती दुर्ग था वो। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से किसे आमित्र घात के नाम से भी जाना जाता है? तो आमित्र घात का मतलब होता है शत्रु विनाशक, यानी कि सर्व शत्रुओं का विनाश करने वाला व्यक्ति। तो आमित्र घात के नाम से प्रसिद्ध था बिंदुसार। ऑप्शन बी इसमें सही उत्तर है, बिंदुसार। ठीक है, बिंदु बिंदुसार कौन था? ये मौर्य वंश का संस्थापक था ना, चंद्रगुप्त मौर्य, उसी का उत्तराधिकारी था बिंदुसार। और हमारे एक बिंबिसार भी है अभी। देखिए बिंदुसार और बिंबिसार में बहुत कंफ्यूजन होता है बच्चों को। तो बिंबिसार जो था ये हर्यक वंश का था, ठीक है, ये हर्यक वंश का था, जबकि हमारा बिंदुसार जो था वो हमारा मौर्य वंश का था। ये अंतर रखिएगा, नहीं तो आपका क्वेश्चन गलत हो सकता है। निम्न में से कौन सर्वप्रथम भारत सरकार का विधि अधिकारी होता है? विधि का मतलब होता है कानून, कानूनी अधिकारी कौन होता है भारत सरकार का सबसे पहले? तो ये होता है हमारा महान्यायवादी। ऑप्शन ए इसमें सही आंसर है, अटॉर्नी जनरल जिसको कहा जाता है। तो महान्यायवादी भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है। ठीक है, और ध्यान रखेंगे भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति करते हैं, किसके तहत? अनुच्छेद छिहत्तर के तहत। ठीक है, अनुच्छेद आर्टिकल 76। निम्न में से कौन राज्य सरकार का सर्वोच्च कानूनी अधिकारी होता है? केंद्र सरकार का जो सर्वोच्च कानूनी अधिकारी वो तो हम पढ़ चुके हैं, महान्यायवादी होता है, यानी कि अटॉर्नी जनरल। जबकि राज्य सरकार का सर्वोच्च कानूनी अधिकारी होता है महाधिवक्ता, जिसको हम बोलते हैं एडवोकेट जनरल। ठीक है, और एडवोकेट जनरल की नियुक्ति राज्य का राज्यपाल करता है आर्टिकल 165 के अंतर्गत। ठीक है, अनुच्छेद 165 के अंतर्गत। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस अनुच्छेद के तहत लोकसभा सदस्य अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष का निर्वाचन करते हैं? देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो कौन सा अनुच्छेद है जिसके तहत लोकसभा के सभी सदस्य अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का निर्वाचन करते हैं? तो ये बोला गया हमारा अनुच्छेद, आप देख सकते हैं, ऑप्शन देख लीजिए एक बार। तो ये हमारा बोला गया, ये डिफाइन किया गया है अनुच्छेद तिरानवे में, यानी कि ऑप्शन सी इसमें सही उत्तर है। अनुच्छेद तिरानवे में ही ये बोला गया है कि लोकसभा के सदस्य जो हैं वो अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को निर्वाचित करेंगे। ठीक है, लोकटक झील किस राज्य में? ये बहुत बार क्वेश्चन बना है, आपने देखा होगा लोकटक झील। ठीक है, तो लोकटक झील इसलिए फेमस है ना क्योंकि लोकटक झील में हमको भारत का एकमात्र तैरता हुआ उद्यान मिलता है, जिसको हम जानते हैं कैबुल लामाजाओ के नाम से। तो कैबुल लामाजाओ भारत का एकमात्र फ्लोटिंग पार्क है, जल पे तैरता हुआ। और ये लोकटक जो झील है ये हमारी मणिपुर में स्थित है। ऑप्शन इसमें सही उत्तर है। ठीक है, मणिपुर।
चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। पुलिकट भारत की दूसरी सबसे बड़ी लैगून झील कहाँ पर स्थित है? अच्छा क्वेश्चन है। देखिए लैगून झील, वो झीलों के भी कई प्रकार होते हैं। लैगून झील अलग, अलग होती है, ज्वालामुखी वाली झील अलग होती है। हमारे उत्तराखंड में हिमानी प्रकार की झीलें पाई जाती हैं, ठीक है। हवा के अपरदन द्वारा भी झीलें बनती है बहुत जगह पर। तो देखिए पुलिकट जो झील है यहाँ पे पूछा जा रहा है, तो ये आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में विस्तारित है, ठीक है। ऑप्शन बी इसमें सही आंसर है, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। चूलिया जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो चूलिया जलप्रपात, धुआंधार जलप्रपात बहुत बार क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो भारत के जो मुख्य जलप्रपात है उनको आप जरूर देखिएगा, लूसेंट की किताब में आपको मिल जाएंगे वो। तो चंबल नदी पर है चूलिया जलप्रपात, ऑप्शन ए इसमें सही आंसर है चंबल। चंबल पर बहुत सी बहुउद्देशीय परियोजनाएं भी हैं, जैसे कि राणा सागर परियोजना, महात्मा गांधी वाली परियोजना है यहाँ पे, ठीक है, और जवाहर परियोजना भी आपको देखने को मिलेगी यहाँ पे। अगला देखिए, हाल में ही किस व्यक्ति की जयंती को पराक्रम दिवस के रूप में मनाने की शुरुआत की गई? देखिए बहुत सा बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो पराक्रम दिवस के रूप में हम मनाएंगे, अब शुरुआत हो चुकी है इसकी इस वाली जनवरी से, ठीक है। तो ये व्यक्ति है हमारे सुभाष चंद्र बोस। तो सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती थी इस बार। सुभाष चंद्र बोस का जन्म हुआ था 1897 में कटक में, ठीक है, अठारह सौ सत्तानवे कटक में इनका जन्म हुआ था, ओडिशा में। तो इनके जन्म शताब्दी जो है 125 वर्ष पूर्ण करने के लिए यहाँ पर हमारी सरकार ने अप्रिशिएट किया है इनको, और इनके जन्म दिवस को अब पराक्रम दिवस के रूप में मनाया जाएगा, ठीक है। अब आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे जनवरी माह के कौन से दिन इनका जन्मदिन है, ठीक है। जनवरी में जन्मदिन होता है इनका, और डेट आप यहाँ पे कमेंट करेंगे कमेंट बॉक्स में कि कौन सी डेट को हमने पराक्रम दिवस मनाने की शुरुआत की है। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बोलता है कि भारत में नेटिव मैरिज एक्ट किस वर्ष पारित हुआ था? तो नेटिव मैरिज एक्ट, इसमें बोला गया था कि 14 वर्ष से कम उम्र की जो लड़कियां उनकी शादी नहीं होगी, ठीक है, वो गैर कानूनी होगा। ब्रिटिशर्स ने ये नियम बनाया था और ये नेटिव मैरिज एक्ट पारित हुआ था 1872 में, अठारह सौ बहत्तर में। ऑप्शन है इसमें बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है। लास्ट टाइम किसी ग्रुप सी एग्जाम में पूछा भी गया था ये क्वेश्चन कि भारत में नेटिव मैरिज एक्ट किस वर्ष पारित हुआ था। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन बोलता है कि पंचायती राज व्यवस्था को लागू करने वाला भारत का दूसरा राज्य कौन सा है? ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। भारत में पंचायती राज व्यवस्था को लागू करने वाला वो राजस्थान था, ऑप्शन बी सही होगा इसमें, ठीक है। यहाँ पर पूछा जा रहा है दूसरा, तो पंचायती राज व्यवस्था को लागू करने वाला भारत का दूसरा राज्य है, हमारा राइट आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश, ठीक है। सबसे पहले कहाँ पे लागू हुआ पंचायती राज व्यवस्था? राजस्थान में, और दूसरा हमारा हो जाएगा आंध्र प्रदेश। बहुत सी जगहों पे आंध्र प्रदेश भी मिलता है, लेकिन सही आंसर नहीं है, राजस्थान में सबसे पहले हुआ था, ठीक है। इस क्वेश्चन को आप अच्छे से समझ लीजिए। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय अनुसूचित जाति एवं जनजाति आयोग को पृथक किया गया? अच्छा क्वेश्चन है भी। तो कौन सा अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग को सेपरेट किया गया था, किस अनुच्छेद के तहत?
अच्छा क्वेश्चन है भी। तो राइट आंसर है इसका एटी नाइनवा संविधान संशोधन, जो कि 2003 में हुआ था, ठीक है। तो हमारा नवासीवां जो संविधान संशोधन हुआ था 2003 का, इसमें बोला गया कि अनुच्छेद 338 में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग और अनुच्छेद 338 ए में या क में राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का गठन किया जाए, ठीक है, ये बोला गया इसमें। तो ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको आपने अच्छे से याद रखना है। फिर से आप इसको मैं बता रहा हूँ, देखिए भारतीय संविधान का अनुच्छेद जो हमारा भारतीय संविधान का अनुच्छेद 338 है, उसमें राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 338 ए या क में जो हमारे जनजाति आयोग है, इसको गठित करने का प्रावधान है, ठीक है। और ये किसके द्वारा अलग किया गया, तो नवासीवां संविधान संशोधन यानी कि एटी नाइनवां जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ था। चलिए लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग किस वर्ष अस्तित्व में आया था? अच्छा क्वेश्चन है भी। तो राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग इसको स्टेबल किया गया था 2004 में, यानी कि ऑप्शन सी इसमें सही उत्तर है 2004 में, ठीक है। ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण है ये क्वेश्चन, इसको भी याद रखिएगा अच्छे से। क्वेश्चन बन जाता है, कभी अल्पसंख्यक आयोग का गठन पूछ लेता है, कभी अनुसूचित जनजाति आयोग का गठन पूछ लेता है, कभी राष्ट्रीय किसान आयोग कब बना था, ठीक है। आप ग्रुप सी के पेपर देखिए प्रीवियस जितने भी हैं वहाँ पे ऐसे क्वेश्चन बने होते हैं आपके। तो ये था Gk Test Part 51। आगे भी ये सफ़र ऐसे ही जारी रहेगा। अगर किसी क्वेश्चन में आपको डाउट क्वेरी होती है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी जितने भी क्वेश्चन के हम कमेंट करने के लिए बोलते हैं, जो भी आपको एक्टिविटी देते हैं उसको आप ज़रूर पूरा कीजिए, तभी आप लगता है कि आप जेन्युइन तरीके से इस टेस्ट सीरीज को फॉलो कर रहे हैं। जल्दी मिलेंगे, अगला जो टॉपिक आएगा उत्तराखंड का जो हमारी Gk Test सीरीज चली थी उसको भी कंटिन्यू करते हैं और साथ ही हिंदी का भी कंटिन्यू करेंगे। वरियस टॉपिक तो चैनल पे चलते रहेंगे। So thank you for watching guys, अपना ध्यान रखें, अच्छे से स्टडी करें। जय हिंद, जय उत्तराखंड।